वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Prepration पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, भारतीय राजनीति यानी कि भारतीय संविधान, इंडियन पॉलिटी के अंतर्गत आज टॉपिक देखेंगे संविधान की बारह अनुसूचियां और उनसे संबंधित विषय और उनके अनुच्छेद। पिछले वीडियो में टॉपिक देखा था संविधान के भाग और अनुच्छेद। भारत का जो संविधान है, भारत के संविधान में बाईस भाग हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं और बारह अनुसूचियां हैं। तो यहाँ पर बाईस भाग हम पढ़ चुके हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद भी देख चुके हैं कि कौन से भाग में कितने अनुच्छेद हैं, कौन-कौन से विषय उनके रहेंगे। इसके अलावा आज अगला टॉपिक देखेंगे भारतीय संविधान की अनुसूचियां, और यहाँ से कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखें, इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा। क्लियर है? तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पहली अनुसूची की। पहली अनुसूची में क्या दिया गया है? पहली अनुसूची में राज्यों के नाम हैं, उनके न्यायिक क्षेत्र हैं। इसके अलावा संघ राज्य क्षेत्र जो यूनियन टेरिटरीज हैं, यूटीज हैं, उनके नाम दिए गए हैं और उनकी सीमाएं दी गई हैं। और इसमें जो अनुच्छेद है एक से चार, एक से चार तक के जो अनुच्छेद हैं वो अनुसूची पहली से, पहली अनुसूची से संबंधित है। क्लियर है? तो पहली अनुसूची में क्या है? राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों के नाम हैं और सीमाएं हैं। क्लियर है? इसके बाद अनुसूची दो, दूसरी जो अनुसूची है इसमें भत्ते, विशेषाधिकार और इससे संबंधित प्रावधान किए गए हैं। अब किन किन लोगों के भत्ते बताए गए हैं? तो भारत के राष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, राज्य विधानसभाओं के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और राज्य विधान परिषदों के सभापति, उपसभापति, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश और भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, इन सभी लोगों की परिलब्धियों पर भत्ते हैं, विशेषाधिकार और इनसे संबंधित प्रावधानों का वर्णन जो है दूसरी अनुसूची में किया गया है। Article 59, 65, 75, 97, 125, 148, 158, 164, 164 और 186 और 221, ये सभी जो अनुच्छेद हैं ये इस अनुसूची से संबंधित हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले भारत का सर्वोच्च कौन होता है? भारत का सर्वोच्च होता है राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति के बारे में है। उसके बाद राज्य का सर्वोच्च कौन होता है? राज्यपाल होता है। राज्यपाल के विशेषाधिकार और भत्ते इसी में बताए गए हैं। ठीक है, इसके बाद भारत में सबसे पहले क्या आती है? संसद आती है। तो संसद में दो संस्थाएं होती हैं, एक लोकसभा होती है, एक राज्यसभा होती है। तो यहाँ पर लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में बताया गया है और राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के बारे में बताया गया है, ठीक है। इसके बाद राज्य में, राज्य में क्या होता है, विधानसभा होती है और विधान परिषद होती है। तो विधानसभा के सभापति के बारे में, विधानसभा का जो अध्यक्ष होता है और उपाध्यक्ष होता है उसके बारे में बताया गया है, और विधान परिषद के सभापति और उपसभापति के बारे में बताया गया है, ठीक है। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और भारत का जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक है उसके बारे में बताया गया है। तो ये पद याद रखने हैं क्योंकि आपसे पूछ सकते हैं, जैसे कि आपको कुछ और अलग सा पद दे दिया और उसमें पूछ लिया कि इनके बारे में क्या अनुसूची दो में वर्णन है, तो नहीं, तो ये याद रखना है कि किन किन लोगों की विशेषाधिकार और भत्ते इसमें दिए गए हैं। क्लियर है? I hope आपको क्लियर होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अनुसूची तीन देखते हैं। भारतीय संविधान की जो अनुसूची तीन है इसमें विभिन्न उम्मीदवारों द्वारा ली जाने वाली शपथ का वर्णन है। जो शपथ होती है, जो औथ होती है, उसका वर्णन तीसरे अनुसूची में दिया गया है। ये उम्मीदवार कौन कौन से, अब किन किन लोगों की शपथ के बारे में यहाँ पर बताया गया है। संघ के जो मंत्री होते हैं, संसद के लिए निर्वाचन हेतु जो अभ्यर्थी होते हैं, संसद के जो सदस्य हैं, सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं, भारत के जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक हैं। इसके अलावा राज्य के मंत्री, राज्य विधानमंडल के लिए निर्वाचन के जो अभ्यर्थी हैं वो, और राज्य विधानमंडल के सदस्य, और इसके अलावा उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश, ठीक है। तो ये जो लोग हैं इनके बारे में, इनकी जो शपथ है उसका वर्णन अनुसूची तीन में मिलता है। Article कौन कौन से हैं? पचहत्तर है, चौरासी है, निन्यानवे है, एक सौ चौबीस, एक सौ छियालीस, एक सौ तिहत्तर, एक सौ अठासी और दो सौ उन्नीस, ठीक है। Seventy five, eighty four, ninety nine, one twenty four, one forty six, one seventy three, one eighty eight और टू वन नाइन, ये सारे Article इस अनुसूची के अंतर्गत आएंगे। इसके बाद अगली अनुसूची है अनुसूची चार। चौथी जो अनुसूची है भारतीय संविधान की, इसमें राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में राज्यसभा की सीटों का आवंटन है। तो अगर आपसे पूछे राज्यसभा में सीटों का आवंटन किस अनुसूची में दिया गया है, तो अनुसूची चौथी में दिया गया है। और राज्यसभा के सीटों के आवंटन से कौन सी अनुसूची संबंधित है, तो वो फोर्थ अनुसूची हो जाएगी। क्लियर है? Article चार से लेकर अस्सी तक, चार और अस्सी, चार से अस्सी नहीं, चार और अस्सी इसके बारे में है। इसके बाद अगली अनुसूची है पांचवी अनुसूची, और यहाँ से कई सारे प्रश्न पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में। अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में बंद है पांचवी अनुसूची में। वहीं छठी अनुसूची चार क्षेत्रों के बारे में बात करती है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। अत्रि ममे से याद कर सकते हैं आप इसको, अत्रि ममे, अत्रि, अत्रि ममे, अत्रि ममे से याद कर लीजिए। आ से असम, त्रि से त्रिपुरा, मा से क्या हो जाएगा, माँ से मिजोरम, मिमे याद कर लीजिए, माँ से मिजोरम और मेघालय, मे से मेघालय, अत्रि में में इससे याद हो जाएगा आपको चार क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो इन चार क्षेत्रों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में जो बंद है वो छठी अनुसूची में है, और पांचवी अनुसूची अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में वो बंद करती है। ये Article 244 हो जाएगा, यहाँ पर 244 और हो जाएगा। ठीक है, तो पांचवी और छठी अनुसूची की बात कर ली हमने, ये जनजातीय क्षेत्रों से संबंधित है। इसके बाद मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुसूची आती है सातवीं अनुसूची। तो सातवीं अनुसूची में भाई केंद्रों का विकेंद्रीकरण है, मतलब जो भारत में शक्तियां हैं उनका विकेंद्रीकरण। अब यहाँ पे तीन अनुसूचियां बताएंगे हैं, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची में वो विषय हैं जिन पर कानून बनाने का अधिकार संघ को है। राज्य सूची में वो विषय हैं जिन पर कानून बनाने का अधिकार राज्य को है। समवर्ती सूची में वो विषय हैं जिन पर कानून राज्य सरकार भी बना सकती है, संघ सरकार भी बना सकती है, यानी कि केंद्र सरकार भी बना सकती है। ठीक है, तो संघ सूची की बात करें तो इसमें संविधान जब लागू हुआ था उस समय 59 विषय थे, वर्तमान में इसमें 100 विषय हैं। राज्य सूची में जब संविधान लागू हुआ था 54 विषय थे, अब वर्तमान में 61 विषय हैं। और समवर्ती सूची में जब संविधान लागू हुआ था तब 36 विषय थे और अभी वर्तमान में 52 विषय हैं। तो सबके जो विषय हैं वो इंक्रीज हो चुके हैं और इनके सब्जेक्ट याद रखना है। तो अभी संघ सूची में 100 हैं, इसमें इकसठ है और इसमें बावन है। क्लियर है। Article 246 इसकी बात करता है। सातवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तीन अनुसूचियों से संबंधित है, संघ, राज्य या समवर्ती, केंद्र, राज्य या फिर समवर्ती। संघ को केंद्र सूची के नाम से भी कभी-कभी दे दिया जाता है ऑप्शन में, तो वहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। क्लियर है। यहाँ पर हमने सातवीं अनुसूची की बात की। इसके बाद अगली अनुसूची है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आठवीं अनुसूची। आठवीं अनुसूची जो है ये किससे संबंधित है? ये भाषाओं से संबंधित है। आठवीं अनुसूची में संविधान में भाषाएं दी गई है, संविधान के द्वारा मान्यता प्राप्त जो भाषाएं हैं उनका वर्णन इसी अनुसूची में है। मूल रूप से चौदह, जब संविधान लागू हुआ था तब चौदह भाषाओं का उल्लेख इसमें किया गया था, लेकिन अभी वर्तमान में बाईस भाषाएं इस अनुसूची में है। तो आपसे प्रश्न बनता है दो प्रकार से। सबसे पहले भाषाओं से संबंधित अनुसूची कौन सी है? आठवीं अनुसूची है। आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं के बारे में उल्लेख किया गया है? तो यहाँ पर बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। अब ये भाषाएं कौन-कौन सी हैं इनको याद रखना है, ठीक है। एक एक भाषा याद रखें ताकि अगर ऑप्शन में मिल जाए तो आप कंफ्यूज ना हो। इसमें भो-, भोजपुरी भाषा नहीं है, कई बार ऑप्शन में भोजपुरी दे देते हैं, तो भोजपुरी भाषा जो है आठवीं अनुसूची में नहीं है। और इसमें देते हैं कि कौन सी एक विदेशी भाषा है, तो नेपाली, नेपाली भाषा जो है ये संविधान की आठवीं अनुसूची में है, ठीक है। तो आप देखते हैं कौन-कौन सी भाषा है। असमिया है, बंगला है, बोडो है, डोगरी है, गुजराती, हिंदी तो होगी होगी। इसके अलावा कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, सिंधी भाषा को। अब यहाँ पर ये सारी भाषा है। सिंधी भाषा को उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, इनको को मने के नाम से आप याद कर सकते हैं, को मने, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, इनको उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। इसके बाद मैं संग बोडो, मैं संग बोडो, मैथिली, संथाली, बोडो और डोंगरी, ये जो भाषाएं हैं इनको 2003 में बानवे नाइन्टी टू वाला जो संविधान संशोधन अधिनियम था उसके द्वारा जोड़ा गया था। इसके अलावा 2011 में उड़िया भाषा का नाम बदलकर ओडिया कर दिया। क्यों? क्योंकि उड़िया, उड़ीसा का नाम बदलकर ओडिशा किया तो भाषा का नाम बदलकर भी उड़िया का नाम बदलकर ओडिशा, ओडिया कर दिया गया था। ठीक है, तो क्लियर है। चौदह भाषाएं थी, चौदह के बाद सिंधी एक यहाँ पर जुड़ी इक्कीसवें संविधान संशोधन के बाद, बाद तो ये पंद्रहवीं भाषा हो गई। फिर कोमनी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली तीन जुड़ी इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, तो पंद्रह यहाँ पर हुई और तीन यहाँ पर हो गई, सोलह, सत्रह और अठारह। ठीक है, यहाँ पर अठारह भाषा हो गई थी उन्नीस सौ बानवे तक। इसके बाद 2003 में चार भाषाएं जोड़ी, ठीक है, तो अठारह और चार बाईस हो गई 2003 में, 2003 तक 22 भाषाएं हो गई और तब से अभी तक 22 भाषाएं ही हैं इस अनुसूची में। तीन सौ चवालीस से तीन सौ इक्यानवे तक जो अनुच्छेद है, तीन सौ चवालीस और तीन सौ इक्यानवे जो अनुच्छेद हैं वो इससे संबंधित हैं। इसके बाद नवी अनुसूची, ये पहले भी संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई थी, ठीक है, तो मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी, उसके बाद संविधान संशोधन करके नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। पहली जो पहला संविधान संशोधन था उसके द्वारा नवी अनुसूची जोड़ी गई थी। तो यहाँ पर हमने इसको देखा। नवी अनुसूची में क्या है, भू सुधारों और जमींदारी प्रणाली के उन्मूलन से संबंधित राज्य विधानमंडलों और अन्य मामलों से संबंधित संसद के अधिनियम और विनियमन है। ठीक है, इस अनुसूची को पहले संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन नाइनटीन फिफ्टी वन के द्वारा मूल अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर न्यायिक समीक्षा, न्यायिक समीक्षा से इसमें सम्मिलित कानूनों से इसे बचाने के लिए जोड़ा गया था। तथापि 2007 में उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि इस अनुसूची में 24 अप्रैल 1973 के बाद सम्मिलित कानून की न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। ठीक है, तो ये इसका विषय था। नवी अनुसूची इकतीस खाए इससे संबंधित अनुच्छेद रहेगा। इसके बाद दसवीं अनुसूची, इसको भी संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया और ये बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई थी। और कई बार एग्जाम में पूछा जाता है दसवीं अनुसूची को किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, 52 किससे संबंधित है, तो ये दल बदल से संबंधित है। दल बदल के आधार पर संसद और विधानसभा के जो सदस्यों की निर्भरता है उसके बारे में इसमें उपबंध दिए गए हैं। इस अनुसूची को 52 संविधान संशोधन 1985 के द्वारा जोड़ा गया। इसे दल परिवर्तित रोधी कानून भी कहा जाता है। अब इससे संबंधित Article कौन से हैं, 102 और एक सौ इक्यानवे, 102 और 191, क्लियर है। इसके बाद ग्यारहवीं अनुसूची, इसको जोड़ा गया तिहत्तरवें अनुसंधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, और जो बारहवीं अनुसूची है उसको चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है। पंचायत की जो शक्तियां हैं, प्राधिकार हैं, जिम्मेदारियां हैं, ये ग्यारहवीं अनुसूची में दी गई हैं।
इसमें उनतीस विषय हैं। अब इस अनुसूची की एक एक चीज़ याद रखनी है आपको कि पंचायत की शक्तियाँ किस अनुसूची में है, ग्यारहवीं अनुसूची में। विषय कितने हैं, उनतीस हैं। कौन से संविधान संशोधन से आई, तिहत्तरवें संविधान संशोधन से आई। किस सन में आई, उन्नीस सौ बानवे में आई। कौन सा Article है, टू फोर्टी थ्री छः Article हो जाएगा। क्लियर है। इसके बाद अगली अनुसूची है बारहवीं अनुसूची और अंतिम अनुसूची। इसमें नगर पालिकाओं की शक्तियों, प्राधिकार और जिम्मेदारियों के बारे में बताया गया है। विषय कितने हैं, अठारह विषय हैं। किस संविधान संशोधन से आई, सेवेंटी फोर यानी कि चौहत्तरवां संविधान संशोधन था। और किस सन में आई, उन्नीस सौ बानवे में। ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया। कौन सा Article टू फोर्टी थ्री बा था। तो यहाँ पर हमने संविधान की पूरी अनुसूचियाँ देख ली, बारह अनुसूचियाँ देख ली, कौन सी अनुसूची में क्या दिया गया है ये भी देख लिया, कौन सा अनुच्छेद है ये भी देख लिया। नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं का याद रखना है कब कब आई। तो यहाँ पर ये पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे, बावनवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे और चौहत्तरवां अनुसंधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। ठीक है, नवीं अनुसूची न्यायिक समीक्षा से संबंधित है, दसवीं अनुसूची दल बदल से संबंधित है, ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है और बारहवीं अनुसूची नगर पालिकाओं से संबंधित है। क्लियर है। इसके अलावा आठवीं अनुसूची में भाषाएं दी गई हैं, बाईस भाषाओं का उल्लेख है। सातवीं अनुसूची में संघ राज्य और समवर्ती सूचियां दी गई हैं। छठी अनुसूची चार जो क्षेत्र हैं इनके जनजातीय क्षेत्रों से संबंधित है। पांचवीं अनुसूची में अनुसूचित जाति के प्रशासन के बारे में बताया गया है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों का आवंटन है। तीसरी अनुसूची में शपथ के बारे में वर्णन है। दूसरी अनुसूची में विशेष अधिकार, भत्ते आदि बताए गए हैं। और पहली अनुसूची राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सीमाओं और उनके क्षेत्रों से वर्ण के बारे में है। क्लियर है। तो सारी अनुसूचियां देख ली। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो को लाइक जरूर कर दें ताकि ये सीरीज़ को कंटिन्यू किया जा सके। Thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.